हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं ज़हीर, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel cap of education. आज हम लोग जो हैं INDIAN CIVILIZATION AND CULTURE के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को देखने वाले हैं। इससे पहले मैंने ऑब्जेक्टिव का भी वीडियो बना दिया है और साथ ही साथ इसका जो हिंदी एक्सप्लेनेशन है उसका भी वीडियो मैंने जो है YouTube channel पर अपने डाल दिया है। तो जो लोग भी वो वीडियो नहीं देखे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको जाकर पहले देख लें ताकि सभी क्वेश्चन को जो है आपको समझने में जो है बहुत आसानी हो। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और आज हम लोग सभी जो है short question answer INDIAN CIVILIZATION के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर जो एग्जाम में पूछता है उन सभी क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, how is INDIAN CIVILIZATION, how is INDIAN CIVILIZATION different from European CIVILIZATION। मतलब क्या कह रहा है कि भारतीय सभ्यता जो है, भारतीय सभ्यता वो यूरोप की सभ्यता से कैसे अलग है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है the major difference between INDIAN CIVILIZATION, Indian and European CIVILIZATION। मतलब जो एक मेजर डिफरेंस है, जो एक, अ, डिफरेंस हम कहते हैं कि यूरोपीय सभ्य-, सभ्यता में और भारतीय सभ्यता में है, वो ये है कि is that the people of Europe learn their lesson from, यहाँ से हम देखें एक मिनट, हाँ, the major difference from difference between Indian and European CIVILIZATION is that the people of Europe learn their lesson from the writings of Greece and Rome, which exist no longer in their former glory, but India has nothing to learn from others. कहने का मतलब क्या है कि सबसे जो एक साधारण सा एक बड़ा सा डिफरेंट है हमारे, उम, हमारे, अ, और यूरोप के सभ्यता में, वो ये है कि यूरोप जो है ना अपना सबक सीखता है रोम और ग्रीस के लेख से, लेख से, ठीक है ना, उसके राइटिंग से वो सबक सीखता है, ठीक है, मतलब उसका वो नकल करता है हम कह सकते हैं। लेकिन, लेकिन India has nothing to learn from others, कहने का मतलब भारत जो है वो किसी और से कुछ नहीं सीखता, जो भी है हमारे अपने पूर्वजों द्वारा जो बनाया गया है उसी को हम क्या करते हैं, फॉलो करते हैं, हम कोई, किसी भी दूसरे का नकल नहीं करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, why does Gandhi say that, Gandhi ji ने क्यों कहा कि mind is a restless bird, what makes the mind restless. मतलब गांधी जी ने क्यों कहा कि मन जो है एक बेचैन पक्षी है, क्या चीज़ ऐसा है जो मन को बेचैन बनाता है, मतलब एक बेचैन पक्षी बनाता है। Human needs have no limit, इंसान का जो ज़रूरत है उसका कोई लिमिट नहीं है।
Our desire, हमारा इच्छा, हैव नो एंड, उसका कोई अंत नहीं है। Once a desire fulfilled it wishes for another and it goes on endlessly. मतलब कि जब हमारा जो इच्छा है, डिज़ायर है, वो पूरा हो भी जाता है तो हम और विश करते हैं। हम क्या करते हैं, और ज़्यादा विश करते हैं, हमारा इच्छा और जागता है फॉर अनदर, हम सोचते हैं कि और कुछ मिले, and it goes on endlessly, और ये इसी तरीके से इसका अंतहीन है। हमारे लालच का कहने का मतलब अंतहीन है, हम अपने, अ, अ, लालच का अंत नहीं करते, इसीलिए इसे इन्होंने इसे, अ, बेचैन पक्षी कहा है। So Gandhi ji called that mind is a restless, restless bird, यानी इसीलिए गांधी जी ने कहा कि मन जो है क्या है, एक बेचैन पक्षी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, वाई डिड आवर एंसेस्टर्स, क्यों हमारे पूर्वज dissuaded us from luxuries and pleasures, did they do the right things. हमारे पूर्वज हमें लग्जरीज से और प्लेजर्स, कहने का मतलब आरामदायक ज़िंदगी से, वो हमें क्यों रोकते थे। Did they do the right things, क्या वे लोग ये सही करते थे? वो हमें ज़्यादा लग्जरी वाली ज़िंदगी जीने नहीं देना चाहते थे, क्या वो सही करते थे? आंसर है, our ancestors dissuaded us from luxuries and pleasures because they observed that happiness has nothing to do with worldly materials. कहते हैं उन्हों, उनका कहना है कि वो हमें रोकते थे कि जो खुशी है वो हमें वर्ल्डली मटेरियल्स से, मशीनों से, आध्या-, आधुनिक होने से नहीं मिलने वाली है। अगर हम बहुत आधु-, आधुनिक हो भी जाते हैं, मॉडर्न हो भी जाते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि उससे हमें खुशी मिलेगी, ठीक है ना। The rich are often seen to be unhappy. उन्होंने देखा कि जो अमीर लोग होते हैं वो अक्सर जो हैं अनहैप्पी होते हैं, दुखी होते हैं। The poor to be happy, और जो गरीब होते हैं वो अक्सर देखा गया है कि खुश रहते हैं। They saw that real happiness and health consisted in a proper use of our hands and feet. और उन्होंने देखा कि हमारा जो सही खुशी है, वास्तविक खुशी है, और जो हेल्थ है, हमारा जो स्वास्थ्य है, वो तभी सही रहेगा जब हम अपने हाथ और पैरों का इस्तेमाल करेंगे और लग्जरी से, प्लेजर से बचेंगे, आरामदायक ज़िंदगी से बचेंगे। कहने का मतलब है कि जितना हम मशीनों का कम यूज़ करेंगे, अपने हाथ पैर का यूज़ करेंगे, हम उतना ज़्यादा खुश रहेंगे और जो है हम उतने ज़्यादा स्वस्थ रहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number four. Question number four है, why according to Gandhi, Gandhi के हिसाब से we have stuck with the same kind of plug as existed thousands of years ago, should we do the same thing even today.
गांधी जी का मानना था कि हम लोग जो हैं स्टक हो चुके हैं, मतलब रुक चुके हैं, वैसे ही उसी, उसी हल पे, वो जो हल होता था जि-, जिसका हल हमारे पूर्वज करते थे खेत को जोतने के लिए, आज भी हम उसी पर रुके हुए हैं, आज भी उसी का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जो हज़ारों साल पहले यूज होता था उसी का यूज़ कर रहे हैं। Should we do the same thing even today? क्या हम लोग आज भी उसी का यूज़ कर रहे हैं? गांधी जी जैसा कह रहे हैं, क्या उनके हिसाब से ये सही बात है? इसका आंसर है ऑप्शन, अ, देखेंगे, अकॉर्डिंग टू गांधी जी, गांधी जी के हिसाब से we have managed with the same kind of plug as existed thousands of years ago because our forefather believed that if we set our hearts after machinery we would become slaves and lose our moral fiber. Gandhi ji के हिसाब से अगर हम, हम लोग जो हैं हज़ारों साल पहले वाले प्लग का यूज़ कर रहे हैं, हलों का यूज़ कर रहे हैं, इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण ये है कि हमारे जो फोर फादर थे, ठीक है ना, हमारे जो फोर फादर थे, पूर्वज थे, बिलीव, वो उनका मानना था दैट कि if we set our hearts after machinery, अगर हम लोग अपने मन को, अपने दिल को मशीनरी में, मशीनों में सेट कर लेते हैं, we would become slaves, we would become slaves and lose our moral fibre. और हम जो हैं क्या करेंगे, अपने नैतिकता को खो देंगे और हम क्या होंगे, उनके गुलाम हो जाएँगे। किन के गुलाम हो जाएँगे? तो हम गुलाम हो जाएँगे मशीनों के, ठीक है। I think we should use machinery today. Gandhi ji का मानना था कि हमें मशीनों का यूज आज करना चाहिए, but we shouldn't become their slaves, लेकिन हमें उनका गुलाम नहीं बनना चाहिए, ठीक है। The loss of, uh, the loss our moral fibre setting our hearts after them, ताकि ऐसा ना हो कि हम मशीनों का गुलाम बन जाए और हम अपने मोरल फाइबर को खो दें और जो है हमारा दिल जो है मशीनों से लग जाए और हम उनके गुलाम बन जाए। ये चीज़ हमारे अंदर नहीं होना चाहिए। हमें आज भी जो है अपने पूर्वजों द्वारा बनाए गए जो चीज़ हैं, हल हैं, उनका यूज करना चाहिए ताकि हमारा स्वास्थ्य भी सही रहे और हम खुश भी रहें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, how did our ancestors view large cities? हमारे पूर्वज जो हैं बड़े शहरों को किस तरह देखते थे? Why were they, why were they satisfied with small villages? वे लोग जो हैं छोटे गांव से ही क्यों संतुष्ट थे? ठीक है, वो लोग बड़े शहरों को किस अंदाज में, किस तरीके से देखते थे और वे लोग छोटे गांव में ही क्यों संतुष्ट थे? इसका आंसर है, आवर एंसेस्टर, हमारे पूर्वज, view large cities as a snare and a useless encumbrance. कहने का मतलब कि एक इसे जो है एक जाल और यूजलेस इनकम्ब्रेंस कहने का मतलब बेकार, एक फालतू भार जैसा, एक ब-, भारी बोझ जैसा इनको उन्हें लगता था, ठीक है, जहां जिसका कोई मतलब नहीं है, शहर में सिर्फ टेंशन है, ठीक है, दुख है, दर्द है, ऐसा उनको महसूस होता था।
They thought people would not be happy, वो उनका विचार था people would not be happy there, कि लोग वहाँ जो है खुश नहीं रहते हैं। शहरों में लोग इतना भागा भाग भाग दौड़ में लोग बिजी होते हैं, व्यस्त होते हैं कि वो लोग खुश नहीं होते हैं। बिकॉज क्योंकि there live thieves and robbers, क्योंकि वहाँ चोर डाकुओं का अड्डा होता है, ठीक है, वहाँ लूटपाट बहुत होता है शहरों में। So so they were satisfied with small village, इसीलिए वो लोग क्या थे कि छोटे गांव में ही बहुत संतुष्ट थे और उन्हें वहीं ही बहुत आनंद मिलता था, खेती वगैरह करते थे और वहीं वो क्या थे, बहुत खुशी खुशी अपना ज़िंदगी जो है बिताते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six, how did our ancestors enjoy true home rule. हमारे जो है पूर्वज थे वो ट्रू होम रूल को कैसे एंजॉय करते थे, मतलब गांव भर गांव गृहस्थी की ज़िंदगी को, पुरानी ज़िंदगी को कैसे वे लोग एंजॉय करते थे सभ्यता को फॉलो करते हुए, ठीक है। चलिए यही क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन का आंसर है they did not rob people. वो लोग वो लोग अपने जो लाइफ को जीते थे गांव में बहुत ही साधारण तरीके से, उसमें जो सबसे अच्छी बात थी they did not rob people, वो लोग लोगों को लूटते पाटते नहीं थे। The ordinary rule was to avoid courts, और जो वहाँ एक नियम था वो ये था कि साधारण सा जो नियम था वो ये था कि वो लोग कोर्ट से बचते थे, ठीक है, कोर्ट कचहरी के लफड़े से वो लोग बचे रहते थे। वो नहीं चाहते थे कि कोर्ट कचहरी का कचहरी का लफड़ा हो, जो भी डिस्प्यूट होता था, जो भी झगड़ा होता था, वो लोग जो है गांव घर में ही पंचायत के द्वारा ही वो लोग फरियाने का कोशिश करते थे, उससे जो है निपट लेते थे। The common people lived independently, वहाँ के जो साधारण लोग थे वो बहुत ही इंडिपेंडेंटली, बहुत आज़ाद तरीके से रहते थे, आज़ादी से रहते थे। एंड फॉलोड देयर ऑक्यूपेशन, और अपने ऑक्यूपेशन, अपने पेशा को फॉलो करते थे। And thus they enjoy true home rule, और इसी तरीके से वे लोग जो हैं ट्रू होम रूल को एंजॉय करते थे। उनका ऑक्यूपेशन क्या होता था, तो खासकर जो है उनका ऑक्यूपेशन होता था खेती बाड़ी, खेती बाड़ी करते थे और बहुत खुश रहते थे, ठीक है। विलेज का यही लाइफ होता है और बहुत ही सुंदर लाइफ होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, what according to the author is modern civilization. मतलब ऑथर कहने का मतलब है लेखक के हिसाब से मॉडर्न सिविलाइजेशन क्या है, आधुनिक सभ्यता क्या है, इसको समझते हैं। देखिए अकॉर्डिंग टू द ऑथर, लेखक के हिसाब से modern civilization is the worship of materialism. आधुनिक सभ्यता जो है वो मटेरियल का पूजा है, धातुओं का पूजा है, मशीनों का पूजा है, ठीक है ना। It is the worship of brute in us. Modern civilization is an adulterate adulterated materialism. ये जो है ना हमारे अंदर के आ, हमारे अंदर के शैतान का पूजा है, ठीक है, जो हमारे अंदर शैतान बसा हुआ है उसका पूजा है, ठीक है। ये एक बहुत ही भद्दा सा आ, कहने का मतलब यहाँ कोई समाज नहीं होता है, कोई संस्कृति नहीं होती है, ठीक है, कोई रूल रेगुलेशन नहीं, एडल्ट्री होता है, ठीक है, इन्हीं सब चीज़ों का पूजा है इनके हिसाब से, लेखक के हिसाब से, और मशीनों का पूजा है आधुनिक सभ्यता, ठीक है। यहाँ कोई एक सही सभ्यता कहें तो सभ्यता तो है ही नहीं। सभ्यता का मतलब क्या होता है, संस्कृति का मतलब आदर, सम्मान, सत्कार होता है, जो आधुनिक सभ्यता में नहीं होता है, और गांधी जी का भी यही मानना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, what did the author convey to the countrymen about dealing with modern civilization. मतलब कहने का मतलब ये हो रहा है यहाँ पर कि, अ, वो जो है अपने लोगों से क्या कन्वे करते हैं, लोगों से क्या कहते हैं, कंट्रीमैन से, देशवासियों से, about dealing with the modern civilization, मतलब आधुनिक सभ्यता से लड़ने के लिए, उससे, उससे उसका जो सामना करेगा आने वाला जनरेशन, उसके लिए गांधी जी क्या कहते हैं। तो गांधी जी कहते हैं, महात्मा गांधी सजेस्ट, महात्मा गांधी सलाह देते हैं, हैविंग फेथ इन गॉड, कि ईश्वर पर विश्वास रखना, चाहे आधुनिक सभ्यता आप पर कितना भी हावी होना चाहे, आप ईश्वर पर विश्वास रखना। The countrymen should resist again indefinite multiplicity of human wants. और कहते हैं कि कंट्रीमैन को, देशवासियों को जो इंडेफिनिट मल्टीप्लिसिटी मतलब अनियमित लोगों का जो चाह बढ़ता, बढ़ता चला जाता है, लोगों का जो लालच बढ़ता है, उसे क्या करना है, रेसिस्ट करना है, उसे रोकना है, ठीक है ना, उसका विरोध करना है, ठीक है ना, उसको जो है अपनाना नहीं है, अपने लालच को रोकना है। यही चीज़ मतलब आधुनिक सभ्यता को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है, यही चीज़ हमारे क्या करते हैं, गांधी जी हमें सिखाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, what is the distinguished characteristic of modern civilization. कहने का मतलब ये हो गया कि डिस्टिंग्विश मतलब कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे बताना है कि मॉडर्न CIVILIZATION जो है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, अलग-अलग प्रकार के जो कैरेक्टरिस्टिक हैं वो क्या है। The distinguished characteristic of modern civilization is an indefinite multiplicity of human wants, मतलब अनियमित तरीके से जो लोगों का चाह है, लालच है, वही जो है इसका कैरेक्टर है, ठीक है, यही मॉडर्न CIVILIZATION है। और हमारा आधुनिक सभ्यता हमें सिखाता है कि आपके पास जो है उसी में सब्र रखना और उसी में खुश रहना, यही हमारा सभ्यता हमें सिखाता है। हमारा सभ्यता हमें लालच करना नहीं सिखाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, the author perceived danger from modern invention how. मतलब कहने का हो गया, इसका कहने का मतलब ये हो गया कि हमारे जो लेखक हैं वो कथित तौर पर बताते हैं कि क्या डेंजर है फ्रॉम मॉडर्न इन्वेंशन। जो आधुनिक इन्वेंशन हो रहा है, मशीनों का बहुत निर्माण हो रहा है, खोज हो रहा है, उसका क्या खतरा है, ठीक है ना, उससे क्या हमें खतरा है उसके बारे में बताते हैं। तो Mahatma Gandhi observed that, observe, observe, observe that, sorry, Mahatma Gandhi observes that, Mahatma Gandhi observes करते हैं, मतलब देखते हैं, some of the results of modern invention, कुछ ऐसे परिणाम आधुनिक सभ्यता के, are too maddening to resist, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा क्या है, मॉडर्निंग है, मतलब मैडनिंग कहने का मतलब पागलपन जैसा है, जिसे, जिसका हमें विरोध करना चाहिए, ठीक है ना, वो सही नहीं है, मतलब बिल्कुल सही नहीं है, अच्छा नहीं है। According to him we are in danger from bartering away the permanent good for a momentary pleasure. उनके हिसाब से कि हम लोग जो है ना, ये जो अदला बदली का खेल खेल रहे हैं, मतलब जो पूर्वज हमारे देकर हम गए, पुरानी सभ्यता हमें दे कर गए और बोले उसमें खुश रहो, और हम इसमें बदल रहे हैं, इसको आधुनिक सभ्यता में जो बदल रहे हैं, ये हमारे लिए क्या है, क्षण भर की खुशी तो हमें देगा, लेकिन ये हमारे लिए बहुत बड़ा एक डेंजर है, यही हमारे लिए एक बहुत बड़ा खतरा है, ठीक है। हमें इससे बचना चाहिए, आधुनिक सभ्यता से हमें बचना चाहिए, हमें अपने हाथ पैर का यूज़ करना चाहिए हमारे गांधी जी के हिसाब से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11 है, what does the author prefer to materialism. Author जो है मटेरियलिज्म को किस तरीके से प्रेफर करते हैं, ठीक है। The author prefer simple living and high thinking. उनका मानना है कि सिंपल लिविंग, साधारण जिंदगी होना चाहिए और सोच ऊंचा होना चाहिए। To materialism he prepare spiritual and moral progress to materialism. उनका मानना है कि मटेरियलिज्म में, ठीक है, हमें जो है क्या करना चाहिए, हमें नैतिकता जो है अपनाना चाहिए, नैतिकता का को बढ़ावा देना चाहिए और साथ ही साथ आध्यात्मिकता को जो है बढ़ावा देना चाहिए, ये उनका मानना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 है, what does our civilization depend upon, मतलब हमारा सभ्यता जो है वो किस पर डिपेंड है, ठीक है। According to Mahatma Gandhi our civilizations depend, civilization depends upon restriction of want and self denial. कहने का मतलब ये हो गया कि हमारी जो सभ्यता है वो हमारे चाह को रोकने पर है, ठीक है ना। हम जितना अपने चाह को रोकें और क्या कहें, अपने सच्चा, अपना जो है स, अपने एक सच्चाई के साथ अडिग रहें अपनी सभ्यता, सभ्यता पे, यही हमारी सभ्यता हमें सिखाती है। और हमारे जो लालच है हमारे अंदर उसको रोकना ही हमारी सभ्यता हमें सिखाती है, ठीक है। और इसी पे हमारी सभ्यता निर्भर करती है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, question number 13, what is civilization in the real sense of the term. सही मायने में सभ्यता क्या है? गांधी जी कहते हैं सही मायने में सभ्यता क्या है, तो इसका आंसर है civilization in the real sense of the term, सही मायने में सभ्यता जो है is not, is the curve of our desire, मतलब कि हमारे, हमारा जो इच्छा है उसे मोड़े रखना है, मतलब उसे रोके रखना है। It is the way of living which we got from our ancestor. ये जो है रहने का एक तरीका है जो हम, हमने अपने पूर्वजों से पाया है, ठीक है। कैसे हमें रहना है, कैसे हमें सोसाइटी में जीना है, उसका तरीका है हम, हमारी सभ्यता, वो हमारे समा, समाज में जीने का तरीका हमारी सभ्यता सिखाती है, यानी वे ऑफ लिविंग हमें सिखाती है जो हमने हमारे पूर्वजों से सीखा है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग जो है ये पूरा 13 क्वेश्चन था शॉर्ट question answer, इसे आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप जो है, अ, कमेंट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, क्योंकि हम लोग जो है इस बार पूरा जो है कोर्स 12th वाले के 2022 वाले स्टूडेंट्स के लिए फ्री कर दिए हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि उनको जो है जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको जो है फ्री में सारा कोर्स करने का मौका मिल सके। और जो लोग भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। Thank you very much.